नमस्कार, आप देखना शुरू कर चुके हैं Maha khabar. आप पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं तो हमें सब्सक्राइब करें, शेयर करें।
एक्टर नवाजुद्दीन सिद्दीकी ने अपनी एक्स वाइफ आलिया के आरोपों पर पहली बार चुप्पी तोड़ी है। नवाज ने अपने इंस्टाग्राम हैंडल पर लिखा है, अपनी चुप्पी की वजह से मैं हर जगह गलत साबित हुआ। मैं इतने दिनों से इसलिए शांत था क्योंकि ये सारा तमाशा कहीं ना कहीं मेरे बच्चे ज़रूर पढ़ते। क्या किसी को पता है कि मेरे बच्चे बीते पैंतालीस दिनों से इंडिया में बंधक हैं और स्कूल नहीं जा रहे हैं। स्कूल की तरफ से मुझे रोज़ लेटर आ रहा है कि वो लोग लंबे समय से स्कूल में गैर हाजिर हैं। नवाज के दोनों बच्चे शोरा और यानी दुबई में पढ़ते हैं। नवाज ने आगे बताया कि मैं और आलिया पिछले कई सालों से साथ में नहीं रहते हैं। हमारा तलाक हो गया है, लेकिन हम केवल बच्चों के लिए जुड़े हुए थे। एक तरफा पक्ष और वीडियोज़ के जरिए सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म, प्रेस और कुछ लोगों ने के समूह ने मेरे चरित्र हनन को बहुत इंजॉय किया है। नवाज ने कहा कि बच्चों की अच्छी परवरिश के लिए पिछले दो सालों से मैं उसे दस लाख रुपए हर महीने देता था। जब वो मेरे बच्चों के साथ दुबई में गई थी तो मैं स्कूल फीस, मेडिकल और ट्रैवल खर्चे के अलावा पाँच से सात लाख रुपए हर महीने उसे भेजता था। आलिया की तीन फिल्मों को फाइनेंस भी किया, लग्जरी गाड़ी भी दी। नवाज ने आगे कहा कि मैंने उसकी तीन फिल्मों को फाइनेंस किया था जिसकी कीमत करोड़ों की थी। मैंने ऐसा इसलिए किया था क्योंकि वो मेरे बच्चों की मां है। बच्चों के लिए लग्जरी गाड़ी भी दी थी, लेकिन आलिया ने उसे बेच दिया और उससे मिले सारे पैसे खुद पर खर्च कर लिया। आलिया को सिर्फ ज़्यादा पैसा चाहिए था, जिस वजह से उसने मुझ पर और मेरी मां पर आरोप लगाए और केस भी फाइल किया। इसने पहले भी ऐसा किया था और पैसे मिलने पर केस वापस ले लिया था। नवाज ने आगे कहा कि मेरे बच्चे जब भी वेकेशन पर इंडिया आते हैं वो हमेशा अपनी दादी के साथ रुकते हैं। उन्हें भला कोई कैसे घर से बाहर निकाल सकता है। मैं उस दौरान खुद ही अपने घर में नहीं था। अगर ऐसा ही था तो आलिया ने घर से बाहर निकलते समय का वीडियो क्यों नहीं बनाया? वो हर बार रैंडम वीडियोस क्यों सामने ला रही है? उसने अपने ड्रामे में बच्चों को भी खींच लिया है। ये सब करके वो मुझे ब्लैकमेल करने की कोशिश कर रही है। वो लोगों के बीच मेरी छवि खराब करना चाहती है। नवाज ने नोट के अंतिम पॉइंट में लिखा है कि कोई पेरेंट नहीं चाहेगा कि उसके बच्चे अपनी पढ़ाई मिस करें या किसी भी चीज़ का उसकी एजुकेशन पर असर पड़े। वो हमेशा अपने बच्चों की दुनिया के सबसे बेस्ट चीज़ें देने की कोशिश करते हैं। मैं आज जो भी कमा रहा हूँ वो सब मेरे दोनों बच्चों का ही है।
और इस बात को कोई नहीं बदल सकता। मैं शोरा और यानी से बहुत प्यार करता हूं और मैं उनकी सुरक्षा के लिए भविष्य में किसी भी हद तक जा सकता हूं।